बढ़ती उम्र के साथ साथ अगर आपका चेहरा दिन ब दिन काला पड़ता जा रहा है, चेहरे पे काले काले दाग धब्बे बनने लगे हैं, चेहरे की स्किन ढीली होने लगी है, सिकुड़ने लगी है, झुर्रियां पड़ने लगी है, चेहरे का ग्लो बिल्कुल खत्म हो गया। जब आप सोलह सत्रह साल के थे जो आपके चेहरे पे निखार था, जो ग्लो था, वो अभी नहीं है। दिन ब दिन डाउन आपका चेहरा होता जा रहा है। तो ऐसा क्या आप अपने चेहरे पे लगाए कि आपके चेहरे का सांवलापन भी खत्म हो, काले दाग धब्बे खत्म हो, झाइयाँ झुर्रियाँ खत्म हो और आपकी स्किन टाइट बने और उसके साथ साथ स्किन पे एक बहुत ही अच्छा धीमा धीमा सा ग्लो रहे, चमक रहे। हर कोई देखे कि यार क्या स्किन है, क्या लगाते हैं, कैसे चेहरा चमकता है, इस तरह से हम कैसे ऐसी स्किन पाए। हर कोई चाहता है ऐसी डिजायर स्किन पाना, लेकिन टेंशन लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा gharelu nuskhe बताऊंगी किस तरीके से आप कच्चे दूध में क्या मिला के अपने चेहरे पे लगाए कि आपके चेहरे की सांवली परत निकलती चली जाएगी, काले दाग धब्बे बिल्कुल निकलते चले जाएंगे, झुर्रियां खत्म होकर स्किन आपकी टाइट बनेगी, चेहरे पे कसाव आएगा। चाहे आप तीस साल के हैं, चाहे पैंतीस के हैं, चाहे चालीस के हैं, चाहे बीस पच्चीस के हैं, कोई भी उम्र वाले इसको यूज कर सकते हैं और इसके बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट होते हैं। एक बार में ही आपको बिल्कुल बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, सारा मैल गंदगी इसका कट जाएगा जो भी फेस का, और बहुत ही अच्छा आपको एक बार में निखार आपकी स्किन पे पाएंगे। आप लड़के हैं चाहे आप लड़की हैं, आप किसी भी उम्र के हैं, मेरा एक gharelu nuskhe अप्लाई कर सकते हैं। और मैं आपको गारंटी देती हूँ जो भी चीज़ें हमको इसमें बनाने में अप्लाई करने में लगनी है सारी आपको अभी फ़िलहाल आपके रसोई घर में फ्री में ही मिल जाएगी। तो सबसे पहले हमको चाहिए क्या, क्योंकि दूध हमारा मेन इंग्रेडिएंट रहेगा, तो सबसे पहले हमको चाहिएगा दूध। ये मैंने यहाँ पे देखिए कच्चा दूध लिया है, आपको गर्म किया हुआ दूध नहीं लेना है, कच्चा दूध लेना है। इसको यूज़ कैसे करना है मैं आपको बताती हूँ। दो स्टेप होंगे, ये दोनों स्टेप फॉलो कर लो, चमक जाओगे आप। सबसे पहले तो आपने एक कॉटन लिया कोई भी, ठीक है, आपने दूध में डिप किया डिप किया उसके बाद इस तरह से दबाते हुए अपने पूरे फेस पे मिल्क लगाना है आपको, ऐसे टैप टैप करके इस तरह से आपने दूध लगा लेना है पूरे फेस पे। अगर आपके पास कॉटन नहीं पड़ा हुआ है, वैसे तो हर घर में मिल ही जाता है, तो आप अपने हाथ से थोड़ा थोड़ा कर लेना टिप टिप करके, ठीक है। ये क्या होगा, अंदर से आपकी स्किन के जो छिद्र हैं उनमें दूध जाएगा और बहुत अच्छे से आपकी स्किन पे काम करेगा, अंदर से आपके चेहरे के रंग को निखारेगा, डेड स्किन को निकाल के, मैल गंदगी को निकाल के एक अलग ही चमक लेके आएगा। स्किन में एक बहुत बढ़िया एक मॉइस्चर देगा जो आपकी स्किन को हाइड्रेट रखेगा और आपकी स्किन टाइट रहेगी, कसाव वाली रहेगी। पूरे फेस पे इस तरह से टैप टैप करके पहले हमें मिल्क लगाना है। इस तरीके से दूध लगाया। अभी आपको क्या करना है, आपने वापस से दूध लेना है। ये हमारा दूध है, ठीक है। आपको इसमें वन पिंच ऑफ, एक चुटकी ज़रा सी डालनी है हल्दी, जो कि एंटीबैक्टीरियल काम करती है। अभी गर्मी भी बहुत है तो दाने वाने आते हैं उनको भी ख़त्म करता है, वैसे भी स्किन के रंग को भी निखारता है। हल्दी बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए। थोड़ा सा अब हमने यहाँ पे हल्दी मिलाया, ये देखिए दूध में हल्दी मिल गया है, ठीक है। चाहे कस्तूरी हल्दी है तो बहुत अच्छी बात है, आप वो मिला ले, वरना आप जो किचन में यूज़ होती है वो हल्दी डाल लेना। कस्तूरी हल्दी डाल डाले तो थोड़ी सी डाल ज़्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि उसमें कलर ऐड नहीं होता है, किचन वाले में थोड़ा सा कलर ऐड होता है। ओके, अभी हमने क्या करना है, आपको थोड़ा सा लेना है aloe vera gel. अब यहाँ पे आप मार्केट वाला जेल भी ले सकते हैं और घर में पौधा है तो उसका जेल भी ले सकते हैं। और अगर आपके पास ना मार्केट वाला है ना घर वाला है तो don't worry, आप दोनों स्किप कर देना। आप हल्दी लें और आप दूध लें, और एलोवेरा जेल है तो आपको वो ज़रूर से डालना है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा लेना है गुलाब जल, है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप ये वाला भी स्किप करना, लेकिन दूध और हल्दी दो तो आपने लेना ही लेना है। वो बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन को साफ करने में इंग्रेडिएंट काम करते हैं। थोड़ा सा हमने ये लिया एलोवेरा जेल, सॉरी क्या बोल रही हूँ, गुलाब जल। <laughs> अभी हमने बढ़िया से इसको किया मिक्स, और वापस से आपको कॉटन वूल लेके पहले तो आपको टैप टैप करके ये अपने पूरे फेस पे लगाना है। इस तरह से टैप टैप करके पूरे फेस पे लगा के फिर आपको सिर्फ इसको लगा के ऐसे ही नहीं छोड़ना है, आपको एक अलग तरीके से जैसे मैं बताऊंगी वैसे आपको इससे मसाज करना है। आप चाहे शादी पार्टी में जाना है, आपको आपकी खुद की शादी होने वाली है, कोई फेस्टिवल के लिए, या ऐसे ही घर पे क्लीन करना है, इस तरीके से अपना चेहरा साफ कर लेना। मुझे याद करोगे, इस तरीके से आपका चेहरा साफ हो जाएगा, बिल्कुल गोरा चिट्टा चेहरा निकलेगा, सारा मैल गंदगी निकल जाएगा। ये हमने लगाया अच्छे से दूध। अभी आपको क्या करना है, वापस से अपना हाथ उसी में आपको डिप करना है इस तरह से दूध में, और फिर आपको मसाज करना है। और ये आपको थोड़े लंबे टाइम के लिए करना है अगर आपको एक बार में ही निखार चाहिए, बिल्कुल साफ चेहरा, सारा मैल गंदगी आप चाहते हैं अभी निकल जाए, तो आपको इसे मसाज करना है कम से कम पंद्रह मिनट के लिए अपने चेहरे पे लगाया, और हल्के हल्के हाथ से आपने इस तरह से सर्कुलर मोशन में मसाज करते रहना है। इस तरह से आप देखेंगे, आप पाएंगे जो दूध का कलर ये वाइट है, जब आप इसे मसाज करेंगे वो काला काला होता चला जाएगा, ब्राउन सा, क्योंकि आपके चेहरे का जो रंग है वो साथ में जो मैल है वो भी निकल जाएगा, ठीक है। अभी आपने क्या करना है मैं आपको चेहरे पे बता रही हूँ। ये जो हमने रेमेडी बनाई है सिर्फ चेहरे के लिए नहीं है, ये आपकी गर्दन, हाथ, पैर, घुटने, टखने, कहीं से भी आपको कालापन पड़ा हुआ है, ये रेमेडी बनाएं और मसाज करें, वहीं से आपका कालापन बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। सिर्फ ये चेहरे के लिए नहीं है, आपको अपनी गर्दन पे भी लगाना है, हाथ पैरों पे भी लगाना है, घुटने टखने, कोहनी जो होती है, नकल वगैरह जो भी काले पड़ जाते हैं, हर जगह लगा के और आपको मसाज करनी है। और आपको इतने अच्छे रिजल्ट मिलने स्टार्ट हो जाएंगे तीन चार मिनट में ही, आप खुद को रोक ही नहीं पाएंगे, आप मसाज करते ही रहेंगे, लगाते ही रहेंगे इसको, क्योंकि मुझे पता है इसके रिजल्ट ही बहुत अच्छे हैं। और आप चाहे तो ये नुस्खा बना के बाथरूम में भी लेके जा सकते हैं, जब आप नहाते हैं तो आप साबुन की जगह ये इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं अपनी बॉडी पे, बिल्कुल सारा मैल यूं मक्खन की तरह निकाल देगा, बिल्कुल सारा मैल और दूध सा आपके स्किन का रंग हो जाएगा, ठीक है। बढ़िया से इस तरीके से आपने बार बार मैं क्या कर रही हूँ, दूध में हाथ डिप कर रही हूँ, डिप कर रही हूँ, डिप कर रही हूँ, मसाज कर रही हूँ इस तरीके से। ये इसको यूज़ करने का प्रोसेस होता है। अच्छे से आपको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में दूध ले लेना होता है और मसाज करते रहना होता है इस तरह से, ठीक है। अभी बढ़िया से मसाज हो गया है। फिर आपने क्या करना होता है, नॉर्मल पानी से चेहरा धोना होता है। इसको अच्छे से मसाज करके फिर आपने फेस वॉश का, साबुन का यूज़ नहीं करना है। अभी मैं इसको वॉश करके आती हूँ, फिर क्या लगाना है इसके बाद वो भी बताती हूँ। ओके, नॉर्मल पानी से मैं चेहरा पानी से मैंने चेहरा धो लिया और किस तरह से फेस एकदम क्लीन होके निकला है आप खुद देख सकते हो।
तो नॉर्मल
इसी तरीके से आपको भी यूज़ करना है और एक बार में बहुत ही अच्छे आपको इसके रिजल्ट्स पा लेने हैं। बहुत ही कमाल के रिजल्ट्स हैं, बिल्कुल चेहरा आपका साफ हो जाएगा और चेहरा ही नहीं, गर्दन, हाथ, पैर, कोहनी, टखने, घुटने सब साफ कर देगा। ज़रूर यूज़ करना, बहुत ही पुरानी रेमेडी है, बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है और बहुत अच्छे से काम करता है सारे मैल, गंदगी, कालेपन को निकालने में, डार्क स्पॉट्स को निकालने में। तो ज़रूर से हमने इसको अप्लाई करना है। अभी आपको लास्ट में थोड़ा सा गुलाब जल लेना है अपनी हथेली पे इस तरह से, ठीक है, और उसको अपने थोड़ा गर्म करके इस तरह से और पूरे फेस पे यूँ लगा लेना है, टैप टैप करके। ये आपकी स्किन को टाइट बनाएगा, गर्मियों में स्किन पे ईचिंग नहीं होने देगा, ना किसी तरह की जलन होगी, फ्रेशनेस आपको देगा, नेचुरल टोनर का काम करेगा और आपको मज़ा आ जाएगा। इस तरीके से आपको ये रेमेडी का यूज़ करना है। लाइक कर देना है वीडियो को, लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं जाना है। ये ये रेमेडी बहुत इफेक्टिव है, ज़रूर अप्लाई करना और अगला अप्लाई करोगे आपको खुद ही पता चल जाएगा कितनी इफेक्टिव है। आप वैसे ही मेरे फ़ैन हो जाओगे कि दीदी क्या रेमेडी बताई है आपने, क्योंकि मुझे पता है ना इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने करना है इसको यूज़। लाइक वाइक कर देना, चाहे तो शेयर कर सकते हैं जिनको भी ज़रूरत है skin care की। और इन नुस्खा आप सुबह, दोपहर, शाम, रात जब आपको टाइम लगता है तब आप अप्लाई कर लेना और बता देना अपनी वाइफ को, हस्बैंड को, बहनों को शेयर कर देना ताकि वो लोग भी इसका लुत्फ़ उठा पाएँ और गर्मियों में आपके रंग को निखार पाए। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.